सामने दो जो बंदे बैठ हुए हैं मतलब ड्राइवर सीड में और को पैसंजर सीड में वहाँ पे आप इस टाइप का शंचेट यूज नहीं कर सकते हैं करने वाला और आज में रिव्यू करने वालों टाटा नेक्सवन का शंचेट के ऊपर में यह मैंनेटिक टाइप है और इसको बताता हूं कैसे इसको इंस्टॉल करना पड़ेगा और शंचेट रिलेटेड अगर और शंचेट रिलेटेड जो भी क्वैरीज है मैं कोशिश करू कोशिश कर्या चाहिए नहीं तो यहां पर पर इसको मैं इसको मैं इसी स्टॉल कर रहा हूं यह MNNить Type है, तो इसको इंस्ट्ल करने के लिए, फ़हले मैं बैक साड में करता हूँ मैं कोई भी जिप आपको नहीं मिलता, जिप प्रोंट साड में आपको मिलता है तो वो yak आपको दिखा देता हूं जिप कैसे यह पर लगता है, तो यह है जिप टाइप का, ठीक है यह front के लिए है, तो अगर मैं इसको open करता हूं, तो यह इतना part आपको opening आपको यहाँ पर दिखने को मिलता है, पूरा नहीं उतरता यहाँ पर, तो अगर कुछ भी transaction करना है, विल्डो से, तो यह zip को open करके आप यहाँ से transaction कर सकते हैं, कोई भी जो sunshade है, उसको install करने के लिए दो चीज आपको ध्यान में रखना है, देखें, यह जो चीज है, यह hard GI wire से इसका जो bottle line है, बनाये गया है, तो कोई भी shape यह ले सकता है, जैसे आप bend करेंगे, और जगा जगा में magnetic block दिया गया है, powerful magnetic block है, ठीक है, जैसे यहाँ पर दो है, और यहाँ पर एक है, तो यहाँ जो surface आप देख रहे हैं, यहाँ पर basically curve है, तो जब आप यह product purchase कर रहे हैं, आप देखेंगे कि यह जो surface है, मतलब जो side है, वो flat ऐसे होता है, ठीक है, state होता है, तो मैंने इसको थोड़ा bend किया था, as per this shape, जो जितना आपका bend है गारी में, अगर दूसरा model के लिए भी आप purchase कर रहे हैं, तो वो चीज आप देख लीजे कितना bend है, और यह जो GI wire जो है, उसको आपको यह thumb लगा के थोड़ा इसको bend करना है, ठीक है, curve करना है, ताकि वो surface to surface match कर जाए, तो जैसे मैंने इस side मैंने कर लिया है, और उपर side को मैं कर लेता हूँ थोड़ा bend है, तो यहाँ पर म जादा कुछ नहीं, आपको boundary में इसको set करना है, और यह अपना position ले लेगी, ठीक है, बस इतना है, बस हो गया, यह install यहाँ पर हो गया, और यह चीज मैं बता दूँ, आप देख रहे होंगे कि, already मेरा यहाँ पर 3M का 70% transparent flame लगा गया है, ठीक है, उसके बाद भी मैं इसको use कर रहाँ, reason यह है, जो गर्मी अभी पड़ा है, यह जो flame है, वो भी support नहीं कर पार ही है, अंदर का temperature को control करने के लिए, AC को बहुत मेहनत करना पड़ रहा है, अंदर का temperature को down करने के लिए, तो यह effect को, और मतलब flame का effect है, और थोड़ा increase करने के लिए, यह sunset में अभी use कर और एक मेरा जो priority है, वो यह है, कि जब मैं drive करता हूँ, कुछ-कुछ condition में, मैं AC को on नहीं करता हूँ, लेकिन खिड़की भी मुझे खुला चाहिए, ठीक है, और भार का sunlight है, उसको भी मुझे रोकना है, तो उस case में, अगर मैं सिसा में उठा देता हूँ, AC on नहीं करता हू तो अंदर में totally oven बन जएगा, obviously, तो airflow को continue रखने के लिए, मैं इसको use करना बाड़ा हूँ, बस इसको में install कर दूँगा, और काच को में down कर दूँगा, ताकि यह as a filter जैसे काम करें, और अंदर में एक हवा का circulation भी बना रहे है, तो मुझे ऐसे भी use नहीं करना पड़ेगा, और मेरा purpose भी fulfill हो जाएगा, जो सीसा है, उसको मैं down करके भी आपको दिखा देता हूँ, तो transparency आपको समझ में आ रहा होगा, यहां पर, तो दोस्तों देखने में कोई दिक्कत नहीं होता है, अगर आपको कुछ doubt है कि ORVM दिख्यागा नहीं, बारिस के टाइम में problem होगा, त मैंने उसके साथ drive पे गया है, rainy time में और रात के time में भी ऐसा कोई भी problem नहीं होता, यहां से आप clearly देख पाएंगे, अपने ORVM को judge कर पाएंगे, कोई problem नहीं है, लेकिन इस टाइप का अगर flame के उपर अगर लगाते हैं, तो I think visibility में थोड़ा problem हो सकता है, इसको सामने में इ यह zip आपके side में रहेगा, मतलब अंदर के side में face करकर रहेगा, और यह कुछ इस तरह से लग जाएगा, अगर आपको zip को open करना है, तो इतना zip open होगा, और इतना आप access कर पाएंगे, तो अभी मैं गाड़ी के अंदर में हूँ, और जो मेरा 3M का flame में वो भी, मतलब काज भी इतना petrol pump है, तो इतना आप access करके, आप पैसा या कोई भी transaction आप यहाँ पर कर सकते हैं, कुछ लेना देना है, तो यहाँ से कर सकते हैं, तो वो facility जो सामने दो जो बैठा हुए हैं उनके लिए, लेकिन back side में वो zip type का आपको नहीं मिलता, तो अंदर से भी आपको दिखा देत से भी कोई facility में कोई दिक्कत नहीं है, इसको मैं open करता हूँ यहाँ से, यहाँ पर open हो गया, और यह access point हो गया, इसको फिर से लगा देता हूँ, और अगर मैं काच को उपर करता हूँ, देख लेते हैं, दिन में मुझे नहीं लगता है कि दिखने में कुछ प्रॉलम होगा, कि लेकिन लग रहा है कि रात को में यह भी problem हो सकता है, अगर इस टैप का film लगा हुआ है अपके glass में, ओके, तो इसको down करके अगर मैं गाड़ी चलाता हूँ, तो यहाँ से हवा भी pass होगा, और ज्यादा हवा का hit है, वो diet face पे भी नहीं लगेगा, लेकिन हवा का circulation भी चलत सकते हैं, और try ले सकते हैं, तो last query जो है कि यह road पे legal माना जाता है नहीं, तो यह बहुत mixed type का मुझे review मिला है, मैंने भी बहुत search किया, और कुछ-कुछ दोस्तों से भी मैंने इसका feedback लिया है, तो जो मेरे पास information आया है कि इसको उपर कोई पका तो ऐसा कुछ भी rules applied नहीं है लेकिन कुछ-कुछ state में यह totally banned है, वहाँ पे use नहीं किया जाता है, वहाँ पे देखने से इसको उपर चालन काटा जाता है, और कुछ-कुछ state में भी ऐसा है कि आप इसको सामने में नहीं लगा सकते हैं, लेकिन back side में आप use कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे main बात है कि अग driver seat में और co-passenger seat में वहाँ पे आप इस टाइप का शंचेड यूज नहीं कर सकते हैं, यह भी बात आठता है कि अगर आप transparent film लगाता है, 70% transparency का, तो वहाँ पे कैसे माना जाता है, तो यह बात वही है कि बहुत mixed type का review आ रहा है, यह totally आपका decision है, आपको use करना है, नहीं करना ह अगर यह demonstration आपको अच्छा लगा है, तो प्लीज मेरे इस चैनल और संटरेकरेडर को subscribe कर लेजे, like कीज़े, comment section box में जबर बता ही है कि यह वीडियो पर कैसा लगा